तब्सक्राइंड़ कामा टू भी है सर्थ जुट मेरा हाई फ्रेंड सुँटेज़ा है हमारे यूटुब चैनल इडितर आनन्द में तो फ्रेंड आपने भी जिस्स स्टेटस वीडियो को किस्टर्टिंग में देखा है आज हम कुछ उसी प्रकार से status वीडियो बनाने वाले हैं इस प्रकार का status वीडियो बनाना बहुत ही आसान है बस आपको वीडियो को end तक देखना है ताकि आप step by step समझ पाएं कि वीडियो को कैसे edit करना है ऐसे status बनाने के लिए हमें एक application चाहिए जिसका नाम है can master तो इसका link आपको वीडियो की description में मिल जाएगा आप वहाँ से download कर सकते हैं तो चलिए friend वीडियो को शुरू करते हैं तो चलिए friend आप हमारे चनल पर नए हो तो हमारे चनल को subscribe करो और साथ में वेल आइकन को प्रेस करो अब यहां से आपको लेने के बाद सबसे पहले मीडिया में जाना है और अपने photo को select कर लेना है जिस भी photo पर आप बनाना चाहते हैं तो चलिए friend मैं अपने photo को यहां से select कर ले रहा हूं यह रहा हमारा photo अब इसके हमें duration को कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है बढ़ाने के बाद यहां से हमें फैंसन जूम में आना है उसके बाद इसे हमें बराबर कर देना है और इसे हमें कुछ इस प्रकार से दोनों finger से खीच कर photo को जूम कर देना है इस प्रकार से उसके बाद में यहां से ok कर देना है और यहां पर हमें Starting Position पर आ जाना है उसके बाद हमें Layer में जाना है और Effect में जाना है और यहां पर हमें Wastic Effect में आना है और यहां पर हमें First वाला Select कर लेना है Select करने के बाद यहां से हमें OK कर देना है और इसकी Duration को कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है बढ़ाने के बाद यह जो हमारा वालर का साइज है हमें कुछ इस प्रकार से इसे भी बढ़ा लेना है उसके बाद यहां से डाउनलोड कर सकते हैं यह रहा हमारा अब हमें कुछ इस प्रकार से इसे हलका सा रोटेट कर देना है देख सकते हो फ्रेंड और इसे हमें थोड़ा सा जूम करना है हलका सा और rotate करना है और हलका सा और zoom करना है और rotate हलका सा करना है और zoom करना है उसके बाद में हाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से set कर लेना है अब set करने के बाद यहां से हमें ok कर देना है और इसकी length को कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है बढ़ाने के बाद यहां से हमें फिर स से ओके कर देना है अब इसे हमें एक बार सेब कर लेना है तो यहां पर हम सेर के अप्शन पर क्लिक करेंगे और इसे सेब कर लेंगे सेप करने के बाद यहां से हमें बैक आ जाना है बैक आने के बाद हम इस दोनों को डिलेट कर देंगे यहां से और जो हमने फर्स्ट फोटो लिया था उसे हमें रहने देना है उसके बाद में हम लेयर में जाएंगे मीडिया में जाएंगे और जो वीडियो भी एक्सपोर्ट क करने के बाद यहां से हमें ओके कर देना है उसके बाद में यहां पर हमें इस फोटो पर किलिक करना है और यहां पर ठीडॉट पर किलिक करना है और डूब्लिकेट लेयर बना लेना है बनाने के बाद इस फोटो को हम थोड़ा सा कुछ इस प्रकार से रोटेट करेंगे और थो बाद में हम यहाँ पर वीडियो को सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें क्रोमा की में आना है और इसे हमें इनेवल कर देना है और अपने हिसाब से कुछ इसको हमें एजस्ट कर लेना है तो देख सकते हो फ्रेंड उसके बाद में हम फोटो पर क्लिक करें और यहां से हम कुछ भी लिख लेते हैं तो यहां से मैं लिख लिए रहा हूं फिल दी music आप जो चाहें वह लिक सकते हैं यह आपके उपर डिपेंड है तो यहां पर हम फेल दी music लिख के okay कर लेते हैं और यहां पर हम इसकी font के style में जाएंगे और यह वाला font ले ले करते हैं उसके बाद यहां से ओको कर देते हैं और हमें कुछ इस प्रकार से जूम Yum कर जैया हैं अब इस्में यह में चलेंगे मीडिया में चलेंगे और अपने टेंपलेट को आइड कर लेते हैं तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिपक्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो यह रहां मेरा टेंपलेट अभी से हमें कुछ इस प्रकार से पुल स्कीन करना है और यहां पर नीचे के साइड में जाना है यहां पर हमें ब्लेंडिंग का अपच्शन दिन कर देना है कि अब आब इसे थोड़ा सा प्ले करकर दिखा दे रहे हैं देख सकते हुआ हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है अब इसमें song अपने हिसाब से लगा सकते हैं अब हमें वीडियो को save करने के लिए यहाँ पर हमें share के option पर click करना है और यहाँ पर आप quality अपने हिसाब से रख सकते हैं तो यहां पर मैं 720 रखूंगा और यहां पर पचीश रखूंगा और एक्स्पोर्ट पर क्लिक कर देना है और हमारा वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा व्यूंद है दोस्ते वीडियो आपको जरूर पसंद आये होगी पसंद आये हो तो लाइक जरूर करना और साथ में कमेंट करके हमें में जरूर सताई कि वीडियो है कि हमीस बता गएमिज़יות करते हैं तब तक के लिए टाता वाई वाई मिलतेSack